केंद्रिय मंत्री मुख्तार अब्बास नक्वी ने कहा कि आज पूरे देश के लोगों को बताना चाहूंगा कि NRC से किसी भी धर्म के लोगों को भारतिय नागरिक को कोई नुकसान नहीं है भारतिय नागरिक की नागरिकता 100% सुरक्षित है जिसमें भारत के मुसल्मान भी शामिल हैं जरूर कोई गुम्राही गैंग है जिसने को उनको पूरी तरह से गुम्राह किया है और जिसके वज़े से एक पागदा बतल पनाने की कोशिश हो रही है जरूर को जरूर कोई नागरिकता हुए जो हिंडोस्तान का कोई भी नागरिकता है इसमें मुसल्मान की शामिल हैं हिंदु कि सामिल हैं इसाही समाज के वह सामिल है किसी भी नागरिक की किसी भी भारती नागरिक की नागरिक के बाद आज पहली बार जो है कश्मीर पर तरंगा फरह जा रहा है क्या करते हैं कि सारे जहां से अच्छा हिन्दोस्ता अमारा में कहीं एक खोड़ी कमी थी जिसमें जम्मू कश्मीर का इलाका जो है वह कहीं समधानी कारणों से हमारा हिस्सा होते हुए भी नहीं दिखता था क्यूंकि वह आपी तरंगा नहीं खरापता था कई जो करता हैं । यसलिए वह कि अज़े सभी और कश्मीर में बहुत बड़ावाया है। बहुत कश्मीर के लोग आज परगती और तरक्षी की धाराई की हिस्सेदार भाड़ी दारा है। नक्वी जी बहाचपा के लोग लगतार जो है विवादित बयान दे रहा है। योगी जी ने भी विवादित बयान दिया है। क्या कहेंगे आप क्यों विवादित कर रहे हैं।